दोस्तों, लगातार हम इस परिवार की मदद के लिए आप लोगों से गुहार भी कर रहे हैं। इस परिवार की स्थिति हमने आपको बताई है कि क्या हालात इस परिवार के बने हुए हैं। ऐसे में अभी गांव के लोगों से मैंने एक अपील की कि इस परिवार की मदद होनी चाहिए, तो तुरंत खड़े खड़े गांव के तमाम लोगों ने अपनी इच्छा अनुसार इस परिवार की मदद भी की है। लेकिन अब हमारे दर्शक जो हैं, हमेशा से ही जब कभी हमने मानवता के नाते आप लोगों से अपील की, मदद की गुहार की, तब लोग आप लोग आगे आए। अब ये भंवरू राम जो मानसिक रूप से विक्षिप्त हैं, इनकी दोनों बेटियां दोनों ही मानसिक रूप से विक्षिप्त हैं, यानी कि एक घर में परिवार के तीन सदस्य जो हैं वो मानसिक रूप से विक्षिप्त हैं, लोहे की जंजीरों से एक पेड़ से बंधे हुए हैं। इनके घर में इनकी माताजी हैं जो सरकारी स्कूल में खाना बनाती हैं। दो हज़ार रुपये इनको प्रति माह मिलते हैं, जिससे इनका गुजारा चलता है। इनका इकलौता एक बेटा है जेठाराम, जो स्कूल में पढ़ता है, छठी कक्षा का छात्र है। जब इन्होंने इस परिवार से बात की तो सबकी आंखों में आंसू आ गए और इनको उम्मीद जगी है कि अब जितने भी हमारे दर्शक हैं, जितने भी लोग हैं, सब लोग मदद करेंगे। और मैं आपको खास बात बात बता दूं कि राजस्थान सरकार के मिनिस्टर अविनाश जी गहलोत ने भरोसा दिलाया है कि कल इनका इलाज शुरू करवा दिया जाएगा। साथ ही साथ यहाँ के विधायक भैराराम सियोल ने भी ये कहा है कि इस परिवार की जितनी मदद होगी उतनी मदद करेंगे। और मैं तमाम सरकारी अधिकारियों से भी एक अपील करना चाहूँगा कि जो सरकारी योजनाओं के तहत ऐसे परिवार की जो मदद होती है, जिन योजनाओं से इनको लाभ मिल सकता है, वो योजनाओं का लाभ जरूर दिलाएं। अब मैं आपको इस परिवार के अकाउंट नंबर दे रहा हूँ, अगर आप इनकी मदद करना चाहें तो ये अकाउंट नंबर है, आप ऑनलाइन इनकी मदद कर सकते हैं। हालांकि फ़ोन पे इनका नहीं बना हुआ है, अकाउंट के माध्यम से आपको करना पड़ेगा। फ़ोन पे में टू बैंक में जाकर के आपको अकाउंट डिटेल डालनी होगी। तो अकाउंट डिटेल इनका जो बैंक है वो यूको बैंक है और खाता नंबर जो है इनकी बावड़ी ब्रांच है, बावड़ी जो जोधपुर ज़िले की है, और इनका अकाउंट आएगा मानू वाइफ ऑफ भंवरलाल। मानू देवी नाम है आपका, मानू, मन्नू, मन्नू देवी भंवरलाल नाम आएगा। और अकाउंट नंबर मैं आपको बोल रहा हूँ zero five three eight zero one one double zero six six one zero two. अब मैं पुनः हिंदी में बोल रहा हूँ, शून्य पाँच तीन आठ शून्य एक एक शून्य शून्य छः छः एक शून्य दो। और ये फ़ोटो भी मैं आपको इस कमेंट बॉक्स में भी डाल रहा हूँ ताकि आप लोग फ़ोटो देख करके अपना जो है इनकी परिवार की मदद कर सकें। और मैं अगर आईएफएससी कोड की बात करूँ तो U C B A, U C B A zero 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 पाँच तीन आठ, ये इनके आईएफएससी कोड हैं। यूको बैंक बावड़ी जिला जोधपुर, ये इनकी पूरी डिटेल है। और आप लोगों को, को मदद तो करनी ही करनी है, साथ ही इस वीडियो को इतना शेयर करना है कि तमाम उन भामाशाहों तक जाएं। भंवरा राम सुथार का ये जो परिवार, आज इस परिवार के तीन सदस्य लोहे की जंजीरों से इस प्रकार से मानसिक रूप से विक्षिप्त हैं। शायद इनकी ज़िंदगी यही कह रही है कि हमने हमारे पिछले जन्म में क्या गुनाह किया जो हमें ऐसी सज़ा भुगतनी पड़ रही है। ऊपर वाले ने इनको इस प्रकार का जो है दंड दिया है, लेकिन आज हम और आप सब मिलकर के इस परिवार की मदद करेंगे, आगे आएंगे, उनके साथ खड़े रहेंगे। यही नहीं बल्कि और भी कोई परिवार है तो उनके लिए सदैव हम आपके साथ खड़े हैं और ऐसे परिवारों को अकेला नहीं छोड़ेंगे। आप लोग मदद कीजिएगा, आप लोग साथ दीजिएगा।